नमस्कार मैं मुखशेक्तियागी IPL 2022 में गुजरात की टीम की बहुत चर्चा हो रही है हार्दिक पांडिया की बहुत चर्चा हो रही है लेकिन अब पंजाब के खिलाप एक बार फिर से हार्दिक पांडिया के एक फैसले की खूब चर्चा हो रही है लोग उसके बारे में खुब बाते कर रहे हैं और वो फैसला था हार्दिक पांडिया का टोस जीत कर पहले बल्ले बाजी करना जबकि हार्दिक पांडिया को पता था कि इस मैदान पर पहले बल्ले बाजी करने में नुकसान हो सकता है हार्दिक को पता था कि अगर पहले बल्ले बाजी करेंगे तो फस जाएंगी हार्दिक को पता था कि बाद में बल्ले बाजी करने वाली टीम को बेनेफिट है उसके बावदूर भी हार्दिक पांडिया ने पंजाब के खिलाप पहले बल्ले बाजी करने का फैसला लिया था ये ना आपको पता है ना किसी को पता है और उस बारे में हार्दिक ने बताया कि हार्दिक के मन में क्या था क्यों हार्दिक ने फैसला लिया तो हार्दिक ने जब हार्दिक से इस बारे में पूछा गया कि आखिर आपने फैसला क्यों लिया तो हार्दिक ने बड़ा जब यह मैं देखना चाहता था कि हमारी टीम अगर टोस हार जाती तो हमें पहले बल्लेबाजी करनी पड़ती तब भी हमें रन बनाने पड़ते इसलिए मैंने सोचा कि जब हम टोस जीत गए हैं तो हम अपनी टीम को मुश्किल हालात में एक बार परक लें क्योंकि आने वाले मैच हार्दिक पान्या ने साफ साफ कहा कि जितना टोटल हम सोच रही थे 170 या 75 उतना टोटल हम नहीं बना पाई हमारे विकेट लगातार अंतराल पर गिरते चले गए हम विकेट नहीं संभाल कर खेल पाई यह हार्दिक पान्या ने कहा हार्दिक ने कहा कि अगर हमारे विकेट सब्सक्राइब कर खेलते बल्यबाज तो हम 170-75 रणनों तक पहुंच जाते और हम उसके बाबदूद मैत जीत सकते थे लेकिन हार्दिक के इस फैसले की जो लोग आलोचना कर रहे हैं वो लोग ये समझें कि हार्दिक कितने सहासी कप्तान है हार्दिक कितने बड़े दिलवाले कप्तान है और कितने एक तरीके से कह सकते हैं कि देर कप्तान है क्योंकि हैसा फैसला लेना किसी कप्तान की बसकी बात नहीं है जिस पिछ पर बल्लेबाजों को शुरुआत में मदद नहीं है तो आपका हार्दिक पांडिया के इस फैसले पर क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बतेएगा वीडिल अच्छी लगए तो लाइक करिए शेर करिए चैनल को सबस्क्राइब जरूरूर।